आक्टर राजिश खटर जिन्हें आप कई बॉलिवुड फिल्म्स और टीवी सीरियल्स में देख चुके हैं सूर्य वंशम आईना डॉन दचेस बिगंज डॉन टू खिलाडी 786 रेस्टू जैसी कई और फ्रनों में राजिश खटर ने छोटे लेकिन इंपॉर्टन रोल्स प्ले किये थी आपको बदा दे कि राजिश खटर शाहिद कपूर के सौतेले पिता हैं लेकिन इशान खटर के बायलॉजिकल फादर है और अब इनको लेकर एक ताजा खबर जो साम इली माओर आक्रस वंदना सजनानी ने अपनी फानेंशल सिटूएशन के बारे में खुलासा किया हाली में वंदना ने एक न्यूस विबसाइट के साथ खास बातचीट दी और इस बातचीट में बंदना ने बताया कि बीते एक साल से अब तक उनका समय बेहत खराब गुज सब्सक्राइब करते हुए वंदना ने कहा पिछली बार में अस्पताल में थी मुझे वास्तर में नहीं पता था कि बाहर क्या हो रहा था पिछले साल मैं मुझे पोस्पॉर्टम डिप्रेशन हुआ था जब लॉगडाउन अपने चरम पर था तब से अब तक परिवार का को बढ़ती होने पर बहुत सारी बचत कम हो गए काम मिलकुल नहीं हुआ और जितनी बचत थी वो भी अस्पताल में भरती होने में और इस दो साल के लॉगडाउन में खर्च हो गए मेरा बेटा कुछ महीनों के लिए आई सीउ में भरती था और तब से मैंने केवल एक एड मे काम किया है आगे बात करते हुए वंदिना ने बताया इस बार बहुत धक्का लगा है हमने बहुत दुख सहा है मेरे पती और ससो दोनों अस्पताल में भरती थी आपको बता दें कि एप्रिल के महीने में राजिश खटर और उनकी पिता दोनों ही करोना से इंफेक्टेड हो यह पहुँचे थे खैना आपको बता दें कि आक्टर राजिश खटर ने बंदना से पहले अक्ट्रस निलिमा अजीम के साथ शादी की थी दोनों का एक बेटा है जिसका नाम है इशान खटर लेकिन राजिश और वंदना की एक संतान हाली में पैदा हुई थी बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए, सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को And yes, don't forget to press the bell icon ता कि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं